मनुष्य एक जीव होते हुए भी शेश जीवों से भिन्न है क्यूं? कारण मनुष्य जीवन समाप्त होने के पस्चाद भी जीना चाहता है और इसका केवल एक ही मार्ग है समान जो मनुष्य के मृत्यों के पस्चाद भी जीवित रहता है उस समान को पाने के लिए मनुष्य वर्षो प्रियास और परिश्रम करता है और ऐसे में शत्रू के लिए सबसे सरल लक्ष बन जाता है आपका समान हम अपने शत्रू का अपमान करके उसके वर्षो से कमाय समान को छिन भिन कर देना चाहिए परन्तू कर्म करने से पूर परिणाम पर एक बार विचार अवश्य कर लीजेगा वर्षो से संचित शत्रू के मान को भंग करके आपको संतोश अवश्य मिल सकता है परन्तू वो शत्रू अपने जीवन के शेश हर पल को उस अपमान के प्रति उत्तर में लगा देता है किसी लिए सावधान रहे किसी का अपमान करना स्वयम आपके लिए भी हानिकारक सिद्ध हो सकता है प्रतराष्ट पुत्र विर्योधन की ओर से पांडू पुत्र नहीं प्रत्र विर्योधन की हुर से पवन पुत्र भीम को सह प्रेम प्रेट विए कार करें खनोड़धार यार्जू इंद्र के पुत्र गुरुवंछी द्रतराष्ट के पुत्र दुर्योधन की ओर से भेट सुविकार करो अश्विनी कुमार के पुत्रों को द्रतराष्ट पुत्र दुर्योधन की ओर से हिट मुझे किस संबोधन से पुकारेंगे द्रतराष्ट पुत्र अब पाँच पतियों की एक पत्नी को मैं क्या कहके बुकार हूँ फिर भी तुम्हारा जन्म यग्य की अगनी से हुआ है तो तुम हैं यग्य पुत्री है कह सकता हूँ बहुत यदी उद्गम की है तो आपके जन्म के सत्य से भी सभी परिचित है घट पुत्र यग्या खाण्मारी शिबानी शर्व विचेद्ग्रमी पदा करताणा अब राजसोई यग्य संपन्न हुआ अतितियों के पूजा के बाद ही आप समराट सिद्र होगे मैं अग्र पूजा के लिए उन्हें अमंत्रित करना चाहता हूँ जो आरे व्रत के सर्वश्रेष्ट पूरश है जिनके कारण ये यग्य संपन्न हुआ है और वो है वासुदेव कृष्ट अच, रुख अब समय आ गया है इस यग्य के विध्वंस का और शिशुपाल की दष्टता के प्रारम का समय आ गया है शिशुपाल के दृश्टता के अंत का किस्की अग्र पूजा कर रहे हो ये उदय्यूजष्पर इस मप्रिष्न की हक अगर पूजा उसकी होती है, जो हर शेत्र में सर्वस्रेष्ट हो, हर शेत्र में अगर हो और ये कृष्ण, ये तो छल करने में अगर है, मैं इसको सर्वस्रेष्ट नहीं मानता शिशुपाल, अगर पूजा किसकी की जाए, वो यग्ये के अवान करता काधिकार है आप अपनी मर्यादा से भार जा रहे हैं निसंदे मर्यादा की बात मत करना युदिष्ठे क्योंकि मुझ में मर्यादा होने का दंब है तो पुछ में नहीं हो सकता युदिष्ठे और दंब हो भी तो किस बात का पात पिताओं के पुत्र को कुल का दंब हो भी नहीं सकता दाओदाजी शुपाल चलाओ मद्भीम इस पार तिल्दाने से कुछ नहीं होगा सत्ते ही कह रहा हूं राजस हुए यह के कर लिया परन तो समराठ होने का गर्फ कहा वरनावत के पुछोलों के पास कहीं दां में मिले राध्ये को पाकर शूर होने का ब्रहम तो नहीं तुझे जरासंद को छल से मारने के पश्चाथ फोयम को नाई शील कहने का सास भी नहीं तेवल शरीर ही बड़ा पाया है या सास भी है भगोडे कहीं के अगर सास है तो उठाओ शस्त्र आप अतीती हैं छेदी नडेश अतीतीय स्विकारी है विग निक्यू डाल रहे हैं शांत जुदिश्थर मुझे रोक रहे हो अपनी माता को रोका होता जब उसने एक स्त्री को पाँच पुर्षों में बाटने को अदेश दिया स्त्रीयों का सम्मान करना सीखो शिशुपाल ये मत भूलो कि तुम भी एक नारी की कोक से जन में हो ये देखो शेरी कृष्ण वासुदेव बोले तार का सबसे बड़ा पाखंडी चली कहांबी उझे सिखाएगा कि किसका अब्दुमान किया जाए किसका समान अग्दर पूजा की कामना रखने वाले तू जानता है तेरा नाम कृष्ण क्यों पड़ा क्योंकि तू है ही मन का काला तेरे माता पिता ने तुझे जन देते ही इसलिए त्याक करमोसरा से गोकुल पहुचाया क्योंकि तेरे बाओं देखते ही भाप गये थे कि तू कुल नाशक्सित होगा वही किया तूने वही किया अपने मामा का बत जीभा और अश्व की गती एक समान होती है शिशुपाल यदि उसके रास को कसकर ना रखा जाए तो अश्व अपने सवार को गिरा देता है और जीभा बोलने वाले को सिरी कृष्ण वासुदेव की बड़ी-बड़ी बाते हैं अरे जो सत्य है उसको कहने में जिभा को लाज कैसी पसबन से धूत रहा है तू सब जानते है माखन स्वयम चुराता और आरोप अपने मित्रों पर लगा देता धूर्च मुझे कहता है कि जीभा पर रास कशू तूम्हें जो बंदावन में रास रचाए यह संसार जानता है कामी है तू कामी प्रेम का जहांसा देकर जो इस्त्रियों को धारता रहा वो मुझे इस्त्रियों का सम्मान करना सिखा रहा है क्या क्या नहीं किया तूने नान करती इस्त्रियों के वस्ता तूने चुरा है अरे गौकुल की विवाइद पहिलाओं को मोहिद करके उनका चर्द्रबतं तू ने किया मैं साउधान करता हूँ तुम्हें मेरे धैर की परीक्षा ना लो शिशुपाल अपनी सीमा मेरा हूँ धैरे तो मेरा ढूट गया है उसकी अगर पुजा होते देखकर जिसने सदा इंथ पीछे से प्रखार किया कायर है तू कायर सीमाए तो तूने लांगियें छल से रुक्वनी का हरण किया तूने इस्त्रियों का परण करने वाले दोस्त तुम्हारे पापो का घड़ा भरता जा रहा है शिशुपाल सावधान क्या करेगा तू युद्ध करेगा मुझ सहे जैसे जरासम से किया रण छोड़ अरे युद्ध भूमी छोड़कर भागने वाला कायर है ये रण छोड़ है तुष्ट है ये जा करेगा तेरे ये दास फांड़ो इंके द्वारा तू मुझे भी मरवाते का कुल नाशक है तू और तुझे अगल पूचा का सम्मान चाहिए ठूप पस्टिश्वार अपनी सीवा को फश्ट में रखो हाइच अच्छे एक सूथ पत्र की बत्रां की आवश्टा नहीं है ये मेरा और इस क्वाले का प्रक्रन है नहीं अंग राज रुक जाओ निकाल देने दो छेदी नरेश को अपने मन का मैल इनका नाश करने के लिए अपना बान वे अर्थ मत कर इनकी जीवा स्वैम इनके नाश का कारण बन जाए ऐसे बालक यो धाओं को तू अपने छल से बश में कर सकता है या भी तेरे इन दास पांडवों को मेरे जैसे अवीर को नहीं अमा श्री इस कृष्ण ने विशे को अपनी ओर मोड़ दिया है शीशुपल के सौ अपराद भी पून होने वाले हैं इसे इसे रोकना हो को शीशुपल थेरो जब दूर रहना कायर दुर्योदन सौहम से कुछ होदा नहीं है और मुझे रोक रहे हो बैठेर उतने मामा को त्रिया पकड़कर आज इस स्त्री के मान का पाखन करने वाले को उसका उच्चत स्तान दिखा कर रहूंगा मैं सोला हजार सोला हजार रानियों से जब तेरा मन नहीं भरा तो दूर पांचाल चला गया तेरा और इस पांचाली का क्या संबंद है किसी से छिपा नहीं है पांचाली का विवाद तूने जानबूज कर इन पांड़ों से करवाया क्योंकि तू जानता है यह मूर्ख कभी तेरा विरोज नहीं करेंगे सखा सखी सखा सखी की संबंद की यार में यह रास लिला रचारा है तू यह में भरी बहत जानता हूँ पारिस्त्री गमन करने वाला बापी नहीं महाबादी है तू एक तुम्हारे पापों की सीमा समाप्त हुई और मेरी सहन शीलता भी तुम्हारे पारिस्त्री गमन करने वाला बाप्त हुई पारिस्त्री गमन करने वाला बाप्त हुई शिशुपार तुम्हें जो वर्दान मिला उसे पाकर तुम अमर भी हो सकते थे मृत्यू का भय नहीं था इसलिए संसार और मानपता की भलाई के लिए उसके कल्यान के लिए तुम वो कारे कर सकते थे जिनके लिए तुम्हारा नाम सदा स्मरण किया जाता शिशुपार परंतु शक्तिशाली होने के अहंकार में तुम अपने वर्दान को व्यर्द कर बैठे शिशुपार तुमने किसी का प्रेम नहीं लिया शिशुपार केवल शाप लिया अब देखो तुम्हारा अंत तुम्हारी मृत्यू तुम्हारे समक्ष है यह जा करें वासुदेफ यह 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 निया है मैं इसका फे झाल्चर ऑाचो और ईह ता झाल्ड़ dep Straßen love झाल्बरा झाल्ड़ा भट ठाल्ड़ कराप? अब्हारे समक्षर एसका करें भसकाथम्हारे संकार के तुम्हारे समक्षर आंत व careful nuances वारम अर्मस्या वारम आदम सिजां के हम अरादी, दे रक्षा करो, मैं दोस्त चूहूँ, कायरूमे क्यमा चाता हूँ, दे रक्षा करो नहीं तुम केवल एक अब्रादी हो जिसे बार बार साफधान करने के पस्चाद भी वो नहीं माना तुमने ना केवल एक अथिती के मर्यादा भंकी अभी तु एक स्ट्री के सम्मान पर भी प्रहार किया तुम्हारी सहायता करना एक अप्राद है जो मैं नहीं करूंगा बजयुना बजयुना पस्टोद अवल जो नहीं माना जो करनो नहीं वो नहीं करना आगाई जो तुमना बνुमना पस्टोदे रचाद़ जो जो ईवलना अभी तुमना फ्जवन यही तुम्हारे पापो और अपराधु का अंत है और तुम्हारे दुखो से तुम्हारी मुक्ती भी अनर्थ हो गया वासुदेव अनर्थ जिस अतिति के केवल अपमान से यग्यभंग हो जाता है वहां उसका वद कर दिया आपने मेरे भांजे युदिष्ठिर का यग्यभंग कर दिया आपने अनर्थ हो गया वासुदेव अनर्थ मेरे भांजे युदिष्ठिर को सम्राठ बनने से रोग दिया आपने इस हिंद्रपरस्त को शाफित कर दिया मामा श्री अचित कह रहे है यह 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 फंक हो गया नहीं दुर्योधन प्रथम अतित्थ ने अतित्थी का वद नहीं किया दूसरा अतित्थी अपनी सीमा और मर्यादा का उलंगन बार बार समझाने के पश्चाद भी कर रहा था इसलिए प्रान खोने से पूर उसने अपना अतित्थी का पद खोए तीसरा उसने अपराध किया जिसका उसे डंड मिला और चौथा जहां अपराधी को मुक्ती मिले वो स्थान श्रापित नहीं सम्मानित होता है दुर्योधन विश्वास ना हो तो अपने मित्र अंगराज से पूछ लो पासुदेव ठीक कह रहा है मित्र मित्र शांत हो जाओ इस समय तुमने कुछ कहा या किया वो तुम्हारे ही विरुज जाएगा मित्र तुम हस्तेनापुर के प्रतिने दी हो तुम्हारी एक भूल हस्तेनापुर का गौरत सदा के लिए नश्ट करतेगी शांत हो जाओ में तुम्हारे मैं शांत नहीं रहूंगा यह एक एक अतिती की मर्यादा को भंग किया गया है अब मैं इस थल पर एक सर नहीं रुकूंगा तुरियोधन तुरियोधन जो सोच कर आए तरे वो वो कुछ नहीं हुआ हर स्थान पर हर स्थान पर हमें चलने के लिए प्रयोजन किये गए मुझे तो यह सामज मैंने ही आता कि हम यह आए है कि उते चलिए मामा श्री मित्र मामा श्री ऐसे कहिए कि वे सामने ना है मित्र कहता है मुझे मियाए की बात कहकर उसी की बात का विरोध करता है मैं तुम्हारा विरोध नहीं कर लाहू मित्र वे तो मेरी बाद समने ही प्रप्सकर्ण वा प्रप्सकर्ण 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 तदने अदनी जै हाँ आँ है थाँ दो लो थो अ झा इन आ आ हुआ है इस सबकी उनके पिता से तुलना करने वाला था स्वयम भूल भैटा कि वो किसका पुथ्र है अंधे का पुत्र, अंध। For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.